नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BSA tricky classes में। दोस्तों आज के आप लोग की इस क्लास में आज हम UPSSSC Hindi target 2019 में आज हम ग्राम विकास अधिकारी का प्रीवियस ईयर का जो हिंदी का पार्ट है इसको पूरा सॉल्व करेंगे और टोटल जो है आज हम 50 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि UPSSSC के अंतर्गत होने वाले एग्जाम LOWER PCS और मंडी परिषद में हिंदी जो है क्या लेवल रहेगा, किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आज की इस वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी आप लोग के आने वाले मंडी परिषद और LOWER PCS के एग्जाम के लिए। तो उम्मीद करता हूँ सभी को वीडियो पसंद आएगी। तो दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इसी तरीके की सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की अपडेट आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज की अपनी इस क्लास को। और यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अब दोस्तों आप लोग हमारे telegram group और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, साथ ही Instagram पर हमें फॉलो कर सकते हैं। सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी इस क्लास को, आइए देखते हैं। तो देखते हैं दोस्तों हमारा आज का इस पेपर का सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा दोस्तों आप लोग के सामने। तो क्वेश्चन दोस्तों ये रहा आप लोग के सामने, मच्छरों के प्रकोप के संबंध में शिकायत पत्र यदि आप लोग को लिखना हो तो किसे लिखेंगे? माननीय स्वास्थ्य अधिकारी को, प्रधानमंत्री जी को, माननीय प्रधान अध्यापक जी को या फिर माननीय शिक्षा अधिकारी को। तो यदि मच्छरों के संबंध में आप लोग को शिकायत पत्र लिखना होगा तो आप लोग लिखेंगे स्वास्थ्य अधिकारी को, माननीय स्वास्थ्य अधिकारी को। देखिए पत्र लेखन से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे ही और दो या फिर आप लोग का एक क्वेश्चन एग्जाम में आना बिल्कुल तय, चाहे वो मंडी परिषद हो गया चाहे वो LOWER PCS हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा जा रहा है, जिनका उच्चारण स्वतंत्रता से होता है। दोस्तों जिनका उच्चारण जो है वो आप लोग का स्वतंत्रता से होता है और जो व्यंजन के उच्चारण में सहायक होते हैं उन्हें क्या कहेंगे? संज्ञा, स्वर, व्यंजन या फिर विसर्ग। तो दोस्तों उसको बोलते हैं स्वर। स्वर का जो उच्चारण होता है बिल्कुल स्वतंत्रता के साथ होता है और व्यंजन के उच्चारण में भी ये सहायक होते हैं। जैसे कि अगर हमें बोलना है का, तो का में भी आप लोग का आ स्वर छिपा हुआ है, ठीक है। तो बिल्कुल याद ध्यान रखिएगा, इसको बोलते हैं हम लोग स्वर। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, ये छोटी ई दे रखा है, बड़ी ई, चा छा जा झा उआ आदि का उच्चारण जो है वो किससे होगा? कंठ से, मूर्धन्य से, तालव्य से या फिर ओष्ठ से। तो देखिए मैं आपको बताऊं, इसको बोलते हैं हम लोग तालव्य से। ये अगर आप लोग छोटी ई, ई, चा छा जा झा उआ, तो यहाँ पर जो उच्चारण स्थान है ये होता है तालव्य से, ठीक है। चलिए इसके बाद देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। ये रहा आप लोग के सामने, एक से अधिक वर्णों के मेल को क्या कहते हैं? दोस्तों यहाँ पर आप लोग को ये बताना है कि एक से अधिक वर्णों के मेल को क्या कहते हैं, अक्षर, स्वर, व्यंजन या फिर अनुस्वार। तो इसको बोलते हैं हम लोग अक्षर, ठीक है। एक से अधिक वर्णों के मेल्स को जो बनता है वो आप लोग का अक्षर कहलाता है, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर आप लोगों से क्या पूछा गया था। आपको यहाँ पर यह बताना है निम्नलिखित शब्दों में से स्वर संधि को पहचानना। देखिए स्वर संधि क्या होती है आप लोग का, स्वर संधि का पहचान देखिए सबसे पहले क्या आप लोग का आ और आ मिलकर जो है बड़ा बन जाए, या फिर आप लोग का ई और ई मिलकर बड़ी ई बन जाए, कुछ भी हो, मतलब बड़ा बनता है, ठीक है। जैसे कि बड़ा बन जाए या फिर बड़ी ई बन जाए, तो वहाँ पर आप लोग का स्वर संधि, स्वर संधि होता है। जैसे कि पुस्तकालय दे रखा है, पुस्तक प्लस आलय, तो का में दोस्तों आप लोग का छोटा आ है, ठीक है। आप लोग जब पुस्तक लिखेंगे तो का में आप लोग का छोटा आ का साउंड आ रहा है, और आलय में आप लोग का बड़ा बन जाएगा, तो आ और आ मिलकर दोस्तों आप लोग का ये क्या बन जाएगा, बड़ा बन जाएगा। तो फिफ्थ का दोस्तों जो आप लोग का राइट आंसर आएगा वो आएगा पुस्तकालय, क्योंकि पुस्तकालय में जो है आप लोग की कौन संधि होगी, यहाँ पर आप लोग की जी स्वर संधि होगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर क्या है, मुंबई में गगनचुंबी इमारतें बहुत हैं, रेखांकित शब्द में जो है समास कौन सा होगा, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास या फिर अव्ययीभाव समास। तो दोस्तों यहाँ पर जो है तत्पुरुष समास होता है, ठीक है, गगनचुंबी, ठीक है, तत्पुरुष समास। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, हमें अपशब्द नहीं बोलना चाहिए। व्याकरण की दृष्टि से ये जो रेखांकित शब्द है क्या विशेषण है, संज्ञा है, उपसर्ग या फिर अव्यय है। ये तो आप सभी लोग मोस्टली जानते होंगे। ये क्या है, क्या है आप लोग का शब्द के पहले अप लगा दिया तो एक उपसर्ग का प्रयोग किया गया, इसलिए आप लोग का क्या होगा, ये उपसर्ग होगा। हमें अपशब्द नहीं बोलना चाहिए, ये एक उपसर्ग है व्याकरण की दृष्टि से यदि हम बात करें तो। अगला प्रश्न देखते हैं यहाँ पर क्या पूछा गया, अफसोस मैं नहीं जा सका। यहाँ पर ये जो रेखांकित शब्द है ये किसका अव्यय का प्रकार है, संबोधन सूचक अव्यय है, शोक सूचक है, आश्चर्य सूचक है या फिर हर्ष सूचक है। तो जब अफसोस की बात हो रही है तो ये दोस्तों किस बात का सूचक है, अफसोस दोस्तों जब ये होता है जब शोक हो रहा हो, तो ये शोक सूचक अव्यय है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर क्या है, निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्दों को पहचानिए, कोयल, कुकुर, लाख या फिर भीतर। तो देखते हैं दोस्तों आप लोग समझ गए होंगे, यहाँ पर एक कुकुर शब्द है जो आप लोग का दिया गया, कुकुर का मतलब होता है कुत्ता। देखिए तत्सम शब्द आपको बता दें, जो शब्द जो है संस्कृत से प्राय हिंदी में ले लिए गए हैं और वो ऐसे ही बोले जाते हैं, वो आप लोग के तत्सम कहलाते हैं। जैसे कि कुकुर, कुकुर जो है आप लोग का संस्कृत में लिखा जाता है, हिंदी में भी अगर कुकुर लिख दे तो आप लोग का तत्सम हो गया। बाकी कोयल है, लाख है, भीतर, ये आप लोग के तद्भव है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आप लोग का दिया गया हिंदी में, अगला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित शब्दों में तद्भव को पहचानिए, आलस, कुष्ठ, अंधकार, उल्लास। तो अब आप लोग समझ गए होंगे यहाँ पर दोस्तों क्या है इसका राइट आंसर है, ये हो गया टेंथ का आप लोग का ए वाला आलस, ठीक है, क्योंकि बाकी जो कुष्ठ है, अंधकार है और उल्लास है, ये आप लोग के तद्भव नहीं तत्सम है। इलेवेंथ क्वेश्चन देखिए, अब मुझे आप लोग को ये बताना है, आप लोग मुझे बताइए कि निम्नलिखित शब्दों में से अर्ध तत्सम शब्द को पहचाना, रात्रि, दही, बच्चा या फिर कान। तो अर्ध तत्सम शब्द कौन सा है इसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन में, ये आप लोग का है दही, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब आप लोग को बताएं निम्नलिखित शब्दों में से विदेशी शब्दों को पहचानिए, ग्लास है, अचल है, आश्चर्य है और छाता है। तो निम्नलिखित शब्दों में से जो विदेशी शब्द है इसको आप लोग को पहचानना है। तो फिलहाल मैं आपको बता दूं इसका जो आप लोग का राइट आंसर आएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का, ये आएगा ए वाला ग्लास, ठीक है, ये आप लोग का जो है विदेशी शब्द है, ठीक है, ग्लास। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर देखिए क्या दिया गया है, निम्नलिखित विशेषणों में से संज्ञा को पहचानिए, आसमानी, नियमित, पाश्चात्य या फिर अनुशासन। तो संज्ञा को आप लोग को पहचाना, इन विशेषणों में जो है संज्ञा कौन सी है आप लोग की, तो ये है अनुशासन। अनुशासन दोस्तों आप लोग की कौन सी संज्ञा है, भाववाचक संज्ञा है, व्यक्तिवाचक संज्ञा है, गुणवाचक संज्ञा जो भी है, इसका जवाब आप लोग मुझे कमेंट के थ्रू बताइएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या दिया गया, आपकी सब राह देख रहे हैं, आपकी जो है सब राह देख रहे हैं। तो इस रेखांकित शब्द में कौन सा सर्वनाम, जो आप शब्द है यहाँ पर इस आप में कौन सा सर्वनाम, प्रश्नवाचक है, संबंधवाचक है, निश्चयवाचक है या फिर निजवाचक है। तो यहाँ पर जो आप लोग का सर्वनाम है ये है आप लोग का निजवाचक सर्वनाम। तो पहचान रखिएगा जहाँ पर आप शब्द का प्रयोग होता है वहाँ कौन सा सर्वनाम होता है, वो होता है आप लोग का निजवाचक सर्वनाम, ठीक है। फिफ्टीन क्वेश्चन की बात करें, निम्नलिखित शब्दों में से विशेषण को पहचानना है। विशेषण, विशेषण दोस्तों क्या होता है, ये विशेषता बताते हैं संज्ञा की, ठीक है। संज्ञा शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्द विशेषण कहलाते हैं, मजहब, नैतिक, पीड़ा, अज्ञान। तो इसका आप लोग का जो सही जवाब है ये है नैतिक, ठीक है। तो ये क्या है आप लोग का विशेषण है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं यहाँ पर क्या है, उसे धीरे धीरे लिखने की आदत है। तो धीरे धीरे क्या है, क्रिया विशेषण है, क्रिया है, सर्वनाम या फिर संज्ञा। तो दोस्तों धीरे धीरे जो क्या है ये क्रिया विशेषण है। दोस्तों जो क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं, जैसे कि एडवर्ब। तो लिखने की आदत लेकिन धीरे धीरे, तो ये जो धीरे धीरे शब्द है ये है आप लोग का क्रिया विशेषण, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है यहाँ पर, वह पढ़ता है लेकिन बहुत भी, जो दोस्तों बात जो है वो भी बहुत करता है, वह पढ़ता है लेकिन जो है बात भी बहुत करता है। तो आपको यहाँ पर ये बताना है कि व्याकरण की दृष्टि से रेखांकित शब्द क्या है, लेकिन, लेकिन क्या होगा आपका, अव्यय होगा, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया विशेषण। तो ये है आप लोग का अव्यय, ठीक है, ये अव्यय क्योंकि क्रिया विशेषण है नहीं, सर्वनाम हो नहीं सकता, संज्ञा है नहीं, तो बचा क्या आपका अव्यय। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या है, रविवार है वह घर पर ही रहेगा। तो ही रहेगा मतलब दोस्तों क्या है, उपसर्ग है, निपात है, प्रत्यय, सर्वनाम है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं इसका जो आप लोग का राइट आंसर है ये है निपात, ठीक है। आकाश में चंद्रमा चमक रहा है, रेखांकित शब्द का पर्यायवाची नहीं है। अब आकाश का दोस्तों कौन सा पर्यायवाची नहीं होगा, व्योम, गगन, रसाल, नभ, ठीक है। तो देखते समझ गए होंगे दोस्तों 19 का जो आप लोग का राइट आंसर ये है रसाल। तो रसाल का क्या पर्यायवाची होगा, इसका जवाब आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा। जबकि व्योम का, गगन का और नभ का अर्थ जो है वो आकाश होता है, आसमान होता है माने के। संतोष महाधन है, रेखांकित शब्द का सटीक विलोम क्या होगा, संतोष का असंतोष, ठीक है, संतोष का असंतोष।
अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों आप लोग के सामने ये रहा, युग्म शब्द की खोज कौन सी जोड़ी सही है? न्याय अन्याय, धरा पृथ्वी, अचल अचला, मान अपमान। तो दोस्तों यहाँ पर कौन सी जोड़ी सही नहीं है? कौन सा युग्म जिसकी जोड़ी बिल्कुल सही दी गई है? तो देखिए मैं आपको बता दूं, जैसे कि यहाँ पर दिया गया धरा, ठीक है, इसका दिया गया आप लोग को पृथ्वी, ठीक है, और दे रखा अचल, इसका दे रखा है अचला। तो जो जोड़ी सही है वो कौन सी होगी आप लोग के अकॉर्डिंग? सी वाली होगी। अचल का क्या होगा यहाँ पर? अचला होगा। दूसरों की बातों में दखल देना, इसके लिए एक शब्द में क्या प्रयोग करेंगे आप लोग? हस्तक्षेप, आपेक्ष, दूरदर्शी या फिर उपकारी। तो इसका सही जवाब है हस्तक्षेप करना। दूसरों की बातों में दखल देना यानी कि हस्तक्षेप करना, उसकी लाइफ में इंटरफेयर करना, ठीक है। बहुत ही सिंपल पेपर है हिंदी का, देखिए ज़्यादा आप लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है, हिंदी ज़्यादा टिपिकल नहीं आएगी, बस कुछ चीज़ें आप लोगों को ध्यान रखनी, जैसे कि एक चैप्टर आप लोगों को पत्र लेखन पर विशेष ध्यान देना है, एक दो चैप्टर जो है आप लोग को संज्ञा, सर्व, सर, संज्ञा, सर्वनाम, कारक और विशेषण, क्रिया विशेषण, ये कुछ पढ़ना है, संधि और समास पढ़ के जाना है। ये कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं जिनसे क्वेश्चन अक्सर पूछे ही जाते हैं एग्जाम में। अब जैसे कि अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, मुंबई के निकट पूना है। तो रेखांकित शब्द में दोस्तों कौन सा शब्द क्या है? समुच्चयबोधक है, संबंध सूचक है, सर्वनाम है या फिर संज्ञा है। तो इसका दोस्तों आप लोग का राइट आंसर संबंध सूचक है। मुंबई के निकट संबंध सूचक है, पूना है, क्योंकि संबंध की क्या बता रही कि मुंबई के पास में ही जो है वो पूना है, उसके निकट है, मतलब संबंध बता रहा है ना, तो इसलिए संबंध सूचक शब्द है। माता पिता अपने बच्चों के लिए कड़ी मेहनत करते हैं। अब के लिए आ गया, के लिए विशेषण है, परसर्ग है, सर्वनाम है या फिर संज्ञा है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं ये जो आप लोग का ये है परसर्ग, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखते हैं, देखिए यहाँ पर क्या दिया गया आप लोगों को, वचन की दृष्टि से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? लता लताएं, घोड़ा घोड़े, किताब किताबें, सखी सखियाँ। तो देखते ही समझ गए होंगे दोस्तों यहाँ पर जो आप लोगों का गलत है वो है सखियाँ। सखी का दोस्तों क्या होता है? सखियाँ नहीं होता, ये गलत है। ट्वेंटी सिक्स देखिए क्या है, जिस वाक्य के कर्म के अनुसार क्रिया में परिवर्तन होता है। दोस्तों यहाँ पर देखिए क्या अगला क्वेश्चन पूछा गया है, जिस वाक्य में कर्म के अनुसार क्रिया में परिवर्तन होता है उस वाक्य को क्या कहते हैं? कृतवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य या फिर संयुक्त वाच्य। आ, तो फिलहाल मैं आपको बताता हूँ दोस्तों इसका जो आप लोग का राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी सिक्स आप लोग को यहाँ पर दिया गया है, ये है आप लोग का कर्मवाच्य, ठीक है। निम्नलिखित वाक्यों में से भविष्यकाल की पहचान, भविष्यकाल की पहचान करना है। तो भविष्यकाल दोस्तों क्या होता है? गागी गे होता है। देखिए जाऊंगी, मैं कल घूमने जाऊंगी। तो दोस्तों यहाँ पर तो कुछ पढ़ना ही नहीं, सीधे देखते ही आप लोग आंसर बता सकते हैं। यह आप लोग का सी वाला, मैं कल घूमने जाऊंगी। मध्यम पुरुष तू का सही बहुवचन क्या होगा? आप लोग, तुम लोग, हम लोग या फिर ये लोग। तो तू का जो सही बहुवचन है, देखिए जो आप लोग का मध्यम पुरुष में जो तू शब्द आ रहा है, ठीक है, इसका सही बहुवचन की अगर हम बात करें तो यह है तुम लोग, ठीक है। इसके बाद दोस्तों देखते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखिए आप लोग का दिया गया है, जिस वाक्य में इसलिए और क्योंकि लेकिन परंतु आदि समुच्चय बोधक शब्द जुड़ते हैं उस वाक्य को क्या कहते हैं? संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य, सरल वाक्य या फिर विधान वाक्य।
तो उस वाक्य को बोलते हैं संयुक्त वाक्य, ठीक है। जहाँ पर इसलिए, लेकिन, किंतु, परंतु इस तरीके से अगर शब्द जोड़ते हैं, जुड़े हुए हैं, तो ये समुच्चय बोधक शब्द कहलाते हैं। और ये जो वाक्य बनते हैं इनसे, ये संयुक्त वाक्य कहलाते हैं। बस बिल्कुल सिंपल सा है, ध्यान रखिएगा। बच्चे खेल रहे हैं तो अर्थ के आधार पर ये वाक्य किस प्रकार का, प्रश्नवाचक है, कोई देखिए क्वेश्चन तो बात हो नहीं रही है, विधान वाक्य है, निषेध कोई बात की हो रही है, या फिर आज्ञावाचक वाक्य है। तो पढ़ते समझ गए होंगे दोस्तों, इसका जो आप लोग का राइट आंसर ये है विधानवाचक, विधान वाक्य, क्योंकि सिंपल सेंटेंस है, बच्चे खेल रहे हैं, ठीक है। तुमको मुझे पढ़ाना है, यहाँ पर एक अशुद्ध अंक अंश को पहचाना, तुमको आएगा, मुझे आएगा, पढ़ाना है या फिर है। तो देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसका फिलहाल आप लोग का जो करेक्ट आंसर है ये है आप लोग का तुमको, तुमको मुझे पढ़ाना है, तुमको नहीं होगा, यहाँ पर क्या होना चाहिए जो है आप लोग का दिया गया है, जैसे कि मैं आपको बता दूं यहाँ पर तुमको दिया गया है, तुमको नहीं होगा, यहाँ पर आपको होगा। देखिए आपको जो है मुझे पढ़ाना है, ठीक है, आपको मुझे पढ़ाना है, यही आप लोग का गलत है, तो ये वाला आप लोग का आंसर करेक्ट हो जाएगा। इसका देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन, देखिए क्या दिया गया, मुझे बाहर जाना है। यहाँ पर रेखांकित चिन्ह को पहचानना है, पूर्ण विराम आएगा, प्रश्नवाचक चिन्ह आएगा, अल्प विराम आएगा या फिर लाघव चिन्ह आएगा। अब देखिए पढ़िए यहाँ पर क्या दिया गया आपको, मुझे बाहर जाना है, ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग का पूर्ण विराम ही आएगा, क्योंकि बात हो गई है बिल्कुल समाप्त, और जब बात पूरी तरीके से ख़त्म हो जाती है तो वहाँ पर पूर्ण विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन पढ़िए, देखिए क्या है, किसी पद, उपवाक्य आदि की विशेषता दिखाने के लिए शब्द के नीचे एक रेखा खींचते हैं, उस रेखा को क्या बोलेंगे, प्रश्नवाचक, अधुरेख चिन्ह, कोष्टक चिन्ह या फिर तिर्यक चिन्ह। तो फिलहाल दोस्तों उसको बोलते हैं अधुरेख चिन्ह, इसको क्या बोलते हैं, अधुरेख चिन्ह बोलते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए चिन्ह लगा हुआ है, रेखा खींची है, इसको बोलते हैं अधुरेख चिन्ह। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, उसने तो मेरी आंखें खोल दी। दोस्तों इस रेखांकित मुहावरे का अर्थ क्या होगा, भ्रम को दूर करना, किसी बात पर ध्यान ना देना, स्वागत के लिए राह देखना या फिर अंधकार दूर करना। आ, तो फिलहाल इसका राइट आंसर है भ्रम को दूर करना। देखिए आंखें खोल देने का मतलब होता है कि किसी के भ्रम को दूर कर देना, ठीक है। आग लगने पर कुआं खोदना, लोकोक्ति का सही अर्थ क्या होगा दोस्तों, आग लगने पर कुआं खोदना यानी का मतलब ये होगा कि संकट के समय बचाव के लिए सोचना, ठीक है। पृथ्वी, ग्रह, तारों आदि का स्थान वाक्यांश के लिए उचित शब्द क्या होगा, समंदर, अंतरिक्ष, धरती या फिर विश्व। ये पृथ्वी, ग्रह, तारे ये सब किस में आते हैं, तो ये आते हैं सारे शब्द अंतरिक्ष के अंतर्गत, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है, निम्नलिखित में से समानार्थी शब्दों जो समानार्थी जोड़ी को स्पष्ट कीजिए। पार्वती, महेश्वरी, व्यापारिक, अव्यावहारिक, सॉरी व्यावहारिक, अव्यावहारिक, शेर, शेरनी, लड़का, लड़के। तो यहाँ पर आप लोग को समानार्थी जोड़ी को स्पष्ट करना है। तो फिलहाल मैं आपको बता दूं इसके अकॉर्डिंग जो आप लोग का राइट आंसर है ये है आप लोग का थर्टी सेवन का ए वाला, पार्वती महेश्वरी।
पूर्वी हिंदी क्षेत्र में कौन सी बोली नहीं बोली जाती? दोस्तों पूर्वी हिंदी की बात कर रहे हैं तो पूर्वी हिंदी में दोस्तों कौन सी हिंदी है जो आप लोग की नहीं बोली जाती? यह है जयपुरी, ठीक है। बाकी आप लोग की अवधी है, छत्तीसगढ़ी है, बघेली है, ये सारी जो है पूर्वी हिंदी क्षेत्र के अंतर्गत बोली जाती हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, यहाँ पर देखिए आप लोगों को क्या दिया गया है। हिंदी भाषी राज्य के अंतर्गत कौन सा राज्य नहीं है? दोस्तों हिंदी भाषा राज्य के अंतर्गत कौन सा राज्य नहीं है जहाँ पर हिंदी नहीं बोली जाती? उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड या फिर महाराष्ट्र। आ, तो फिलहाल मैं आपको बता दूं यहाँ पर इसका सही जवाब है आप लोग का महाराष्ट्र। हिंदी भाषी राज्य के अंतर्गत कौन सा राज्य नहीं है? वो है आप लोग का महाराष्ट्र, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, रामचरितमानस के रचयिता कौन है? ये तो आप सभी लोग जानते होंगे, गोस्वामी तुलसीदास जी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अंग्रेजी का हिंदी में अनुवाद करना है। Disaster to environment is the biggest problem. दोस्तों इसका सही जवाब क्या होगा हिंदी में बताना है, ट्रांसलेट करना है इंग्लिश टू हिंदी। आ, तो फिलहाल दोस्तों इसका जो आप लोग का करेक्ट आंसर है वो है आप लोग का पर्यावरण को हानि पहुंचाना आज की बड़ी समस्या है। पर्यावरण को हानि पहुंचाना आज की बड़ी समस्या है, तो बी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके दोस्तों देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन नंबर 42 देखिए क्या है। शिक्षा मनुष्य जीवन की नींव है। इसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन करना है, हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेट, ठीक है। तो फिलहाल दोस्तों मैं आपको बता दूं, शिक्षा जो है वो मनुष्य जीवन की नींव है, उसका बेस है। तो देखिए क्या बोलेंगे आप लोग, education is the foundation of our life. Correct जो इसका ट्रांसलेशन होगा वो होगा education in the sorry education is the foundation of our life. 42 के बाद देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन 43 पे क्या है। निम्नलिखित गद्यांश को जो है पढ़कर पूरा जो है यहाँ पर जो भी प्रश्न आप लोगों से पूछेगा उसका जवाब देना है। तो आइए देखते हैं यहाँ पर क्या क्या दिया गया, ठीक है। देखिए ये तो क्वेश्चन आप लोग के हो गए, अब गद्यांश पढ़िए। हिंदी साहित्य इतिहास को चार भागों में बांटा गया। जो हिंदी साहित्य इतिहास है इसको चार भागों में बांटा गया, आदिकाल है, भक्ति काल, रीति काल और आधुनिक काल, ठीक है। आगे देखिए क्या दिया गया, भक्ति काल के संत कवि सूरदास जी को कौन नहीं जानता। भक्ति काल के कृष्ण उपासक सूरदास जी ने सूरसागर, सूर सूर सारावली, साहित्य लहरी आदि का अनमोल खजाना हिंदी साहित्य को दिया है। उनके पदों में वात्सल्य, श्रृंगार एवं शांत रस के भाव जो है प्राप्त होते हैं। उनके लिए कहा गया है कि सूर सूर तुलसी शशि उडगन केशव दास वे अष्ट छाप के सर्वश्रेष्ठ कवि हैं। उनके काव्य की विशेषता यह है कि वे गेय पद हैं। उनकी अधिकतर रचना ब्रजभाषी में ब्रजभाषा में पाई जाती हैं। कहीं कहीं पर संस्कृत व फारसी भाषा के शब्द भी पाए जाते हैं। उनकी रचनाओं में अनुप्रास, यमक, श्लेष, उपमा, उत्प्रेक्षा आदि सभी अलंकार पाए जाते हैं। वे जन्मांध अंधे थे दोस्तों, ठीक है। वे जो थे जन्म से ही अंधे थे, लेकिन उनके पदों में जो वर्णन पाया है वो उसके वह बिल्कुल सजीव थे। ऐसा लगता ही नहीं है कि वे जन्मांध थे। उनकी मृत्यु 1580 ईस्वी में हुई थी। हिंदी साहित्य जो है जगत में वे सदैव अमर हैं, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या है यहाँ पर, हिंदी साहित्य के इतिहास में जो इतिहास को जो है यहाँ पर कितने भागों में बांटा गया है? हिंदी साहित्य के इतिहास को दोस्तों जो है कितने भागों में बांटा गया है? तो फिलहाल दोस्तों जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, हिंदी साहित्य के इतिहास को जो है कितने भागों में बांटा गया है? जी हाँ दोस्तों, हिंदी साहित्य के इतिहास को चार भागों में बांटा गया, क्योंकि यहाँ पर देखिए लिखा गया है जैसे कि पैराग्राफ में आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है, सूरदास जी जो है वो कौन से काल के कवि थे? भक्ति काल के, आदि काल के, आधुनिक काल के या फिर रीति काल के? तो 44 का जो आप लोग का राइट आंसर है ये थे भक्ति काल के संत कवि। अगला प्रश्न, निम्नलिखित रचनाओं में से कौन सी रचना सूरदास जी की नहीं है? रमैनी, सूरसारावली, सूरसागर, साहित्य लहरी। तो रमैनी नहीं है दोस्तों, साखी, सबद, रमैनी ये दोस्तों सूरदास जी की नहीं है। सूरदास जी के पदों में कौन सा रस नहीं पाया जाता? श्रृंगार रस, वात्सल्य, शांत, भयानक। तो फिलहाल दोस्तों पढ़ते समझ गए होंगे, क्योंकि भयानक रस की बात अभी हमने की ही नहीं है, तो फिर भयानक कैसे हो जाएगा। ठीक है, आधे अधूरे ये किस विधा की रचना है? कविता है, कहानी है, नाटक है या फिर उपन्यास है? तो जो आधे अधूरे हैं इसका ये है आप लोग का जो एक नाटक है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है, जयद्रथ वध जो है किसकी रचना है? जयद्रथ वध जो है ये जिनकी रचना है उनका नाम है मैथिली शरण गुप्त। क्लियर हो गई इतनी बात। इसका देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से छायावादी रचनाकार कौन है? आप लोगों को यहाँ बताना है कि छायावादी रचनाकार कौन है। तो ये हैं आप लोग के सुमित्रा नंदन पंत जी। ठीक है, और आज की इस हिंदी की वीडियो का अंतिम प्रश्न है, हिंदी साहित्य को कितने कालखंडों में विभक्त किया गया है? तो हिंदी साहित्य को जो है कुल यहाँ पर चार खंड जो है कालखंडों में विभक्त किया गया। फिलहाल दोस्तों आज की इस क्लास में सिर्फ इतना ही रखते हैं। ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। फिर मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में, जिसमें हम जो है इसकी रीजनिंग और जो आप लोग का जीएस का जो सेक्शन बचा हुआ है पूरा सॉल्व करेंगे। यदि आप लोग को आज की वीडियो पसंद है इसको लाइक कीजिएगा और आप लोग के जितने फ्रेंड हैं सभी के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों, बने रहिए दोस्तों आप लोग अपने चैनल bsa tricky classes में। तब तक के लिए नमस्कार।